हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लाए हैं class 10 Physics के Electricity चैप्टर का सेवेंथ वीडियो। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं numerical based on resistance and resistivity पे। तो चलिए शुरू करते हैं with the very first question. Question number 1, what is, what is क्या पूछा है हमसे? A part, highest and, highest and, और बी पार्ट पूछा है highest and the lowest, highest and the lowest resistance that can be, that can be secured, that can be secured by combination, by combination of four coils of resistance, by four resistance लिख लेते हैं, by four resistance। कौन कौन से हैं four resistance? 4 ohm, 8 ohm, 12 ohm और 24 ohm। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि आप इन सारे resistance के कॉम्बिनेशन से लोवेस्ट और हाईएस्ट resistance कितना ऑब्टेन कर सकते हो। तो आपने पढ़ा हुआ है कॉम्बिनेशन ऑफ resistance में कि जब हमें हाईएस्ट resistance चाहिए होता है तो हम resistance को सीरीज में कंबाइन करते हैं, और जब हमें resistance की वैल्यू को लो करना होता है तो हम उन्हें कंबाइन, अ, हम उन्हें कैसे कंबाइन करते हैं? पैरेलल में कंबाइन करते हैं। ठीक है, तो हम लिखेंगे for highest resistance, for highest resistance, for highest resistance, uh, they should be combined, they should be combined in series combination। ठीक है, इन सीरीज कॉम्बिनेशन। तो पहले ये बात हमने लिख ली कि हमें अगर इनका resistance हाई चाहिए होगा, अ, जो कॉम्बिनेशन ऑफ resistance है अगर वो हाई चाहिए तो हमें कैसे हाईएस्ट चाहिए तो क्या करेंगे, इन्हें हम सीरीज में कंबाइन कर देंगे। तो सीरीज का फॉर्मूला आपको पता है, R one plus R two plus R three plus R three plus R four, ठीक है। इस तरीके से हम, अ, ऐड करते जाते हैं तो आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 4 ohm plus 8 ohm plus 12 ohm और 24 ohm, 24 ohm, ठीक है। तो इसे हम, अ, सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा, आप इसे ऐड कर लेना तो आपका आंसर हो जाएगा 48 ohm और ये हमारा आंसर है। तो ये हमारा हाईएस्ट resistance है। तो यहाँ मैं लिख भी लेता हूँ R highest, H I G H E S T, ठीक है। आर हाईएस्ट आपको कितना मिलेगा, 48 resistance. मतलब आप इन सारे resistance को कंबाइन करके जो मैक्सिमम resistance की वैल्यू ले सकते हो दैट इज 48 ohm, ठीक है। और अगर हम इसे, ये हमारा ए पार्ट था, ठीक है, ए पार्ट। अब बी पार्ट के लिए देखो क्या करेंगे, इसको हटा दें। देखो बी पार्ट के लिए अगर हमें resistance की वैल्यू को लो करना हो या लोवेस्ट करना हो, ठीक है, लो नहीं करना है, लोवेस्ट करना हो, तो हम क्या करेंगे, उन्हें पैरेलल में कंबाइन करेंगे। तो बी पार्ट देखते हैं। So for lowest value, lowest resistance, for lowest resistance they should be combined, they should be combined in parallel combination, combination, ठीक है। इन्हें हम कैसे कंबाइन करेंगे, पैरेलल में कंबाइन करेंगे। और पैरेलल का आपको फॉर्मूला पता है, one upon R equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four, ठीक है, ऐसे तो करेंगे। अब इन्हें हम कैलकुलेट करते हैं, one upon R equal to one upon R one मतलब one upon four plus one upon eight plus one upon twelve plus one upon twenty four. इनका एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा, 24 आ जाएगा, ठीक है। तो 4 6 प्लस 8 थ्री जा प्लस, अ, 12 टू जा और 24 वन जा, ठीक है। तो इन्हें हम सॉल्व करेंगे 9 और ये हो जाएगा 11 12, तो 12 अपॉन 24 इसको हम कट करेंगे तो 1 अपॉन 2, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितना आएगा, यहाँ से देख लेते हैं। तो यहाँ से 1 अपॉन आर मेरा चल रहा था, ठीक है, 1 अपॉन आर, तो यहाँ पे 1 अपॉन आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, 1 बाई टू, तो मतलब आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 ओम, ठीक है। और ये जो हमारी आर की वैल्यू है ये क्या है, लोवेस्ट है, मतलब आप इससे लोवेस्ट वैल्यू resistance को, अ, इन सारे resistance को कंबाइन करके जो मैक्सिमम लोवेस्ट वैल्यू बता सकते हो, ठीक है, कैलकुलेट कर सकते हो, वो कितना है, 2 ohm. समझ में आया? और हाईएस्ट कितना था, 48 ohm, ठीक है। समझ में आ गया क्वेश्चन। तो इन क्वेश्चंस को आप ऐसे ही इजीली कर सकते हो। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 जो कि बेस्ड है resistivity पर। क्वेश्चन नंबर 2, देखो क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, a wire of a given material, a wire of given material having length, having length L and area of cross section, and area of cross section, area of cross section कितना है A, ठीक है, जिसकी लेंथ A है, कोई एक वायर है गिवन मटेरियल का जिसकी लेंथ कितनी है L है और क्रॉस सेक्शन एरिया A है, has a resistance of, has a resistance of, resistance of 4 ohm, ठीक है, उसका resistance मुझे 4 ohm पता है। What would be the resistance, what would be the resistance of, resistance of, what would be the resistance of another wire, another wire of the same material, of the same material having length, same material having length, having length L by 2, ठीक है, L by 2 and area of cross section, and area of cross section, area of cross section कितना है 2 times of A, ठीक है, 2A। तो अब हमें बताना है कि देखो क्वेश्चन समझो, कह रहा है wire of given material having length, मान लेते हैं कोई एक वायर है जिसकी लेंथ कितनी है L है, ठीक है, और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है A है, ये हमें पता है। Has a resistance of 4 ohm, मतलब यहाँ पर इसकी कुछ रो की वैल्यू होगी, ठीक है, और हमें यहाँ से कैलकुलेशन के बाद जो इसके resistance की वैल्यू मिली है आर इक्वल टू वो 4 ohm मिली है, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में दे रखा है। मतलब अगर हम रो इक्वल टू, सॉरी, अगर हम यहाँ से आर की वैल्यू ऐसे समझो, सॉल्यूशन देखो, अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखें तो हमें जो आर की वैल्यू मिलेगी रो एल बाई ए, ठीक है, क्योंकि एल लेंथ का है, ए इसकी क्रॉस सेक्शन एरिया है और रो इसका हमने resistivity मान लिया है, तो यहाँ से रो की वैल्यू जो मिलेगी, मतलब आर की वैल्यू जो मिलेगी वो 4 आ जाएगी, 4 equal to rho L upon A, ये दे रखा है, ठीक है, ये 4 ohm है, यहाँ पे लिख लो तो 4 ohm. समझ में आई? अब देखो क्या बोल रहा है कि आ, कह रहा है what would be the resistance of another wire of the same material, मतलब सेम मटेरियल का कोई दूसरा वायर लेके आ रहे हो, ठीक है, कोई दूसरा वायर लेके आए हो, इसकी लेंथ कितनी है एल बाय टू और क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है A by two, sorry A by two नहीं टू ए।
ठीक है, तो यहाँ पर resistivity की वैल्यू तो सेम हो जाएगी, लेकिन जो resistance होगा वो हमने मान लेते हैं आर डैश हो गया। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम resistance की वैल्यू कैलकुलेट करें तो कितना हो जाएगा रो, और कितना हो जाएगा एल के प्लेस पर एल बाय टू और ए के प्लेस पर टू ए, ऐसे तो कुछ हो जाएगा। हम्म, तो यहाँ से अब हम निकालेंगे आर डैश की वैल्यू। तो आर डैश एक्चुअली हमें आर डैश ही कैलकुलेट करना है, इसका तो resistance हमें पता है, तो इसकी हेल्प से हम इसका resistance कैलकुलेट करेंगे। देखो कैसे करेंगे। तो आर डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो, यहाँ पर एल के प्लेस पे कितना रखेंगे एल बाय टू। ठीक है, आप ऐसे भी देखो कर सकते हो, आर आर डैश माना है तो रो तो सेम हो जाएगा, L dash upon A dash, फिर एल डैश के प्लेस पे करोगे टू, क्या करोगे एल अपॉन टू, उसके बाद ए डैश के प्लेस पे करोगे टू ए, तो डायरेक्ट भी पुट कर सकते हैं हम। ठीक है, ऐसे करने की क्या जरूरत है, हम डायरेक्ट पुट कर देंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा rho equal to rho equal to sorry R equal to rho L upon two और ए के प्लेस पे टू ए, बोलो ठीक है। हम्म, अब यहाँ पर देखो तो rho R dash equal to, तो रो तो सेम हो जाएगा, एल बाय टू और टू ए, तो ये हो जाएगा मेरा एल अपॉन फोर ए, बोलो हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर मैं कुछ थोड़ा चेंज करना चाह रहा हूँ, तो क्या हम यहाँ से आर डैश की वैल्यू इसको थोड़ा चेंज करें तो क्या वन अपॉन फोर और यहाँ से हम इसे लिख सकते हैं रो एल अपॉन ए, क्या ये लिख सकते हैं? बोलो। हमने क्या किया, ये फोर को बाहर ले लिया और इसको पूरा एक साथ कंबाइन करके लिख दिया। ठीक है, ध्यान से देखो तो आपको इसकी value rho L upon A की वैल्यू तो पता है, ये देखो रो एल अपॉन ए की वैल्यू मुझे पता है, ठीक है, 4 ओम, तो ये 4 ओम हम यहाँ रख देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा R dash equal to one upon four multiply by four ohm. ठीक है, डायरेक्ट ही पुट कर दी। ठीक है, चाहो तो उसको इक्वेशन फर्स्ट मान लो, ठीक है, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लो यहाँ पर ये, और यहाँ से लिख दो from equation first, from equation first. ठीक है, तो from equation first rho L upon A की वैल्यू 4 ओम, इसको कट करोगे तो कितना आ जाएगा आर डैश की वैल्यू 1 ओम आ जाएगा, तो आर डैश इक्वल टू कितना आ जाएगा 1 ओम। ठीक है, और यही हमारा आंसर है। बोलो समझ में आया? हम्म, कैसे किया क्वेश्चन? तो बस आपको एक वैल्यू को यूज करना है दूसरी वैल्यू में, ठीक है, और इसी तरीके से हमारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। Question number third, question number 3, question क्या है? A nichrome wire, a nichrome wire has a resistance has a resistance of 5 ohm, ठीक है। Find the resistance of another wire, sorry, find the, find the resistance of, resistance of another wire, another nichrome wire, another nichrome wire, another nichrome wire, ठीक है, whose length is, whose length is four time, four times, ठीक है, whose length is क्या है, 4 times, and area of cross section, and area of cross section, area of cross section 3 times the first wire, 3 times, times the first wire, first wire, ठीक है, लिख लेते हैं 3 times of first wire. अब हमें देखो यहाँ पर भी वही सेम क्वेश्चन है, अगर समझो तो nichrome wire यहाँ पर भी है, nichrome wire बाद में भी क्योंकि बोला गया है a nichrome wire has a resistance of 5 ohm, find the resistance of another nichrome wire, मतलब सेम मटेरियल, मतलब resistivity की वैल्यू, रो की वैल्यू सेम होगी, whose length is 4 time and area of cross, whose length is 4 times, ठीक है, and area of cross section is 3 times, ठीक है। तो वैसे ही फिर से डायग्राम एक छोटा सा बना लो अगर चाहो तो, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो कि पहले इसकी लेंथ कुछ एल थी मान लिया हमने, और area of cross section A था, ठीक है, और रेजिस्टिव वैल्यू, resistivity की वैल्यू कुछ रो थी। तो यहाँ से जो इसका resistance मिल रहा था, यहाँ से जो इसका resistance मिल रहा था वो 5 ohm मिल रहा था। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करते तो कैसे करते हैं, rho R equal to rho L upon A, और इसकी वैल्यू आपको ओवरऑल पता है 5 ohm, ठीक है, तो 5 ohm equal to rho L upon A, ऐसे तो होगा, हम्म बोलो, ठीक है। तो अब हम इसको यहीं पर ही यूज कर लेंगे, इसको हटा दें, देखो तो हम मान लेते हैं यहाँ पर हो जाएगा हमारा सॉल्यूशन। देखो तो यहाँ से हम मान लेते हैं हमारा 5 ohm निकल के आएगा। चलो लिख लो एक स्टेप में, पहले R equal to rho L upon A, तो आर की वैल्यू आपको पता है 5 ohm और रो एल अपॉन ए ऐसे ही लिख दो, ठीक है, हमें तो इसकी वैल्यू से मतलब नहीं है, हमें तो compar करना है। तो ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट इक्वेशन, मान लिया पहले वाले की तरीके। अब देखो सेकंड मान लेते हैं आप इसका आपने दूसरा वायर लिया, ठीक है, इसी सेम मटेरियल का आपने दूसरा वायर लिया है जिसकी लेंथ कितनी है 4 टाइम्स, ठीक है, मतलब इसका 4 टाइम, तो ये फोर एल हो जाएगा, ठीक है, कुछ लोग क्या करते हैं कि हम दूसरा वायर ले रहे हैं तो उसको कुछ और मान लेते हैं, एल वन मान लेते हैं, एल डैश मान लेते हैं, फिर एल वन के प्लेस पर फोर एल रखेंगे, तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ऐसा। और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया मुझे कितना पता है, पहले वाले से थ्री ए, थ्री टाइम, तो क्या ये थ्री ए हो जाएगा? हम्म, resistivity की वैल्यू मतलब रो की वैल्यू तो सेम रहेगी, वो तो कांस्टेंट होगी सेम मटेरियल के लिए, और इसका resistance हम उसको आर डैश मान लेते हैं, तो वो हमें नहीं पता है, वो हमें कैलकुलेट करना है। अब यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर इसके अगर हम आर डैश की वैल्यू कैलकुलेट करें तो क्या R dash equal to rho L के प्लेस पर कितना हो जाएगा, एल के प्लेस पर हो जाएगा फोर एल, ठीक है, और ए के प्लेस पर थ्री ए हो जाएगा। बोलो ठीक है। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, तो आर डैश इक्वल टू हो जाएगा रो, रो नहीं ऐसे कर देखो, फोर और थ्री को बाहर ले लो, फोर अपॉन थ्री ऐसे ले लें, और बाकी जो वैल्यूज हैं रो एल अपॉन ए इसको एक ब्रैकेट में रख लें। बोलो ठीक है। और रो एल अपॉन ए की वैल्यू आप फर्स्ट इक्वेशन से कैलकुलेट कर सकते हो, इसकी वैल्यू मुझे पता है 5 ओम, यहाँ पे डायरेक्ट यूज कर लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा आर डैश की value four upon three multiply rho L upon A की वैल्यू देखो यहाँ से मुझे मिल जाएगा फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, क्या हो जाएगा यहाँ पर 5 ओम, ठीक है 5 ओम। तो यहाँ पर इसको ओवरऑल सॉल्व करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, फोर फाइव से ट्वेंटी अपॉन थ्री, तो सिक्स पॉइंट समथिंग मिलेगा। तो आर डैश की जो वैल्यू मिलेगी आपको, मैं बता दे रहा हूँ सिक्स पॉइंट सिक्स मिलेगी, सिक्स पॉइंट सिक्स ओम, ठीक है। और यही हमारा आंसर है, ठीक है। इजीली आप इसे कंपेयर करके ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया? चलो इसे हटा दे अब। चलो क्वेश्चन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 4 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्ट्स मेरे कवर हो जाएंगे। Important question. A given resistance, a given, uh, given wire has, ठीक है, a given wire, a given wire has, has a resistance, a given wire has a resistance of 6 ohm, ठीक है। How will it, uh, with its resistance change? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी में, how will its resistance change, change कैसे होगा इफ, देखो if first point only, uh, only its length is double, first case है हमारा only its length is double, ठीक है, सेकेंड बी पार्ट में बोला है only its cross section area is double, only its cross sectional area, cross sectional area, cross sectional area का मतलब समझते हो ना, उसकी थिकनेस, ठीक है, cross sectional area is doubled. Second, ठीक है, और सी पार्ट देखते हैं, only the radius of the wire is double, only the radius of the wire, radius of the wire is double. ठीक है, ये मैं तीनों क्वेश्चन का आंसर देना है। बोला गया a given wire has a resistance of 6 ohm, ये मुझे पता है, कोई एक वायर है उसका जो resistance है उन्होंने फिक्स किया हुआ है 6 ohm. How will its resistance change, अब उसका resistance कैसे चेंज होगा अगर मैं ये तीन केसेस लेता हूँ। ठीक है, एक एक केस को डिस्कस करते हैं। तो सॉल्यूशन देखते हैं। तो अगर आपने पहले दो क्वेश्चन अच्छे से समझे तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी है। ठीक है, देखो मान लेते हैं कोई एक वायर है, इसका, इसकी लेंथ हमने इनिशियली एल मानी थी और क्रॉस सेक्शन एरिया को हमने ए माना था। इसकी resistivity की वैल्यू सबके लिए सेम होगी क्योंकि मटेरियल चेंज नहीं हुआ है। अब यहाँ पर देखो तो इस टाइम पर उसकी resistance की जो वैल्यू थी, मतलब आर की जो वैल्यू थी वो मेरे लिए क्या थी, 6 ohm. ठीक है, अब यहाँ पे हम इसको यूज कर लेते हैं। तो पहले तो हम इक्वेशन बना लेते हैं, आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो एल अपॉन ए, और इसकी वैल्यू आपको पता है 6 ohm, कितना हो जाएगा, rho L upon A, equation first मान लिया इसको, या इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, थोड़ा स्पेस मिल जाएगा। इसको यहाँ से लिख लेते हैं 6 ohm इक्वल टू कितना हो जाएगा, रो एल अपॉन ए। ठीक है, ये इक्वेशन फर्स्ट मान ली हमने। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो हम फर्स्ट केस को डिस्कस करते हैं, A part, A part only its length is double, मतलब जहां पर एल है वहां पर आपको टू एल रखना है, बाकी सब कुछ सेम है। तो हमने आर डैश मान लिया इस केस में, ठीक है, आर डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो और एल के प्लेस पर टू टाइम्स ऑफ एल, बोलो, ठीक है। और ए के प्लेस पे हम ए ही रखेंगे क्योंकि क्रॉस सेक्शनल एरिया तो हमें यहाँ पर चेंज नहीं करना है। फर्स्ट केस में ओनली इट्स लेंथ, सिर्फ लेंथ डबल होगा, एरिया नहीं। तो यहाँ पर देखो सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा आर डैश इक्वल टू, तो ये 2 को हम बाहर ले लेते हैं और ये rho L upon A, rho L upon A, इसको हम ऐसे रख लेते हैं। तो आर डैश की वैल्यू अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे तो 6 ohm यहाँ पे रखोगे, देखो from equation first rho L upon A की वैल्यू कितनी है, 6 है, तो 2 मल्टीप्लाई बाय 6 ohm, ठीक है। तो यहाँ पे आर डैश की वैल्यू आपको आ जाएगा 12 ohm. बोलो ठीक है, ये आपका आंसर है फर्स्ट पार्ट का। ठीक है, इजी है क्वेश्चन, समझ में आ रहा है। और ऐसे भी समझो कि अगर आप, आपको पता है जो resistance होता है वो लेंथ पे डिपेंड करता है, तो लेंथ को अगर डबल करोगे तो पहले वाले से डबल हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हो तो इसको तो ओरली कि पहले 6 ohm है और अगर लेंथ को डबल कर दिया तो लेंथ जो resistance होगा वो डबल हो जाएगा, मतलब 6 का 12 हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गई बात। अब देखो next question, next part, sorry ये ए पार्ट हो गया, बी पार्ट देखते हैं। अब बी पार्ट में देखो क्या है, बी पार्ट में हमसे बोला गया only its cross sectional area is double, तो फिर ठीक है, यहाँ से हम अब करने का तरीका वही है बिल्कुल, रो और एल तो सेम रहेगा, इस बार क्रॉस सेक्शनल एरिया हमें डबल करना है, तो जहाँ पर ए था वहां पर हमने टू ए कर दिया, बोलो ठीक है। यहाँ से देखो तो आर डैश इक्वल टू यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा, आप 2 को बाहर लो तो वन बाय टू और अंदर हो जाएगा रो एल अपॉन ए, ठीक है। और रो एल अपॉन ए की वैल्यू फिर से यहाँ से कैलकुलेट कर लो, यहाँ पे रख दो, तो आर डैश इक्वल टू हो जाएगा one by two, one by two इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 6 ohm, ठीक है। इसको कट करोगे 3 ohm, तो आर डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी 3 ohm, ठीक है। ये हमारा सेकंड आंसर है, सेकंड पार्ट का आंसर है, ठीक है। समझ में आ गया क्वेश्चन कैसे कर रहे हैं। अब देखो थर्ड वाला पार्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, इसको समझ लेते हैं। थर्ड पार्ट थोड़ा सा अलग है, वहां पर ना तो लेंथ की बात बोली गई है और ना ही क्रॉस सेक्शनल एरिया की बात बोली गई। वहां पर ये बोला गया है कि only the radius of the wire is doubled. आप ये देख रहे हो, ये जो, अ, आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया है, इसकी कुछ रेडियस होगी, इसकी कुछ ना कुछ रेडियस होगी, उसको डबल किया है। तो यहां पर कहां पर फर्क आया होगा, क्या इसकी लेंथ बड़ी होगी? नहीं, लेंथ तो सेम है। मतलब आप रेडियस को बड़ा कर रहे हो, मतलब मान लो ये एक वायर है, तो अगर आप इसकी रेडियस को बड़ा करोगे तो इसकी क्रॉस सेक्शन एरिया पे फर्क पड़ेगा, ठीक है, समझ रहे हो। तो देखो यहाँ पर क्या है, मान लेते हैं पहले जो था, मान लेते हैं इसकी कुछ, इसकी कुछ जो रेडियस होगी वो आर होगी, कुछ रेडियस हमने आर मानी हुई है इनिशियल वाले को, तो वहां से अगर हम एरिया कैलकुलेट करते तो पाई आर स्क्वायर हो जाता। आप डायरेक्ट ए भी कैलकुलेट कर सकते हो या आप रेडियस की हेल्प से पाई आर स्क्वायर से भी एरिया कैलकुलेट कर सकते हो। सर्कुलर के एरिया में ऐसे ही कैलकुलेट करते हैं। अब बोला है कि जो आपका रेडियस है वो डबल हो जाए, तो रेडियस मान लो अगर इसकी मैं रेडियस डबल कर दूं तो एरिया पे क्या फर्क पड़ेगा। तो पहले ए इक्वल टू था मेरा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब अगर रेडियस को मैं डबल कर दूं तो ए डैश मतलब अब एरिया क्या फर्क, एरिया क्या, पाई तो सेम रहेगा, कांस्टेंट है, पाई आर के प्लेस पे मैं टू आर कर दूं तो टू आर का होल स्क्वायर, तो ए डैश इक्वल टू आ जाएगा pi into four R square, four को बाहर ले लेंगे तो पाई, अ, ऐसे लिख लो फोर पाई आर स्क्वायर, और पाई आर स्क्वायर के प्लेस में मैं ए रख दूं, ठीक है, तो ए डैश, तो ए डैश इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा फोर टाइम्स ऑफ ए, मतलब जो भी एरिया होगा वो पहले वाले का चार गुना हो जाएगा, देख लो, ठीक है, फोर टाइम ऑफ ए हो जाएगा। अब यहाँ से देखो ये चीज मैं यहाँ पे, अ, यूज करने वाला हूँ, तो अल्टीमेटली हमें रेडियस का डबल होने से क्या फर्क पड़ रहा है, इसका एरिया, अ, जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो फोर टाइम हो रहा है। तो यहाँ से हम देखेंगे आर डैश इक्वल टू, हम इसी बात को यूज करेंगे डायरेक्ट, ठीक है, हमें रेडियस से तो कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ से हो जाएगा आपका रो एल अपॉन, अ, ए, और ए के प्लेस पे हम लिखेंगे फोर टाइम्स ऑफ ए। ये four times A और फोर टाइम्स ऑफ ए क्यों लिखा हमने, यहाँ से लिखा, यहाँ से कैलकुलेट किया कि एरिया पे क्या फर्क पड़ रहा है और उसको यहाँ पे यूज किया। तो यहाँ से अगर हम आर डैश की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो इस फोर को बाहर ले लेंगे, ठीक है, और यहाँ से हो जाएगा रो एल अपॉन ए, और इसकी वैल्यू तो हमें यहाँ से पता है। तो यहाँ से आर डैश की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो one by four into six ohm, और इसको सॉल्व करोगे तो आपको आ जाएगा आंसर वन पॉइंट फाइव, हाँ वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे आर डैश की वैल्यू आ जाएगी R dash equal to one point five ohm, और ये आपका आंसर है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो कॉन्सेप्ट हमें सेम यूज करना है सारे क्वेश्चन में, और सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे, कोई यहाँ पर डिफिकल्टी वाली बात नहीं है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर फाइव। देखो अब तक हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन किए थे हम लोगों ने वहां पर सेम मटेरियल की बात की थी, ठीक है, आ, same material but different wire, ठीक है, मतलब आप एक ही मटेरियल के दो वायर लेके आ रहे हो अलग अलग, किसी की लेंथ ज्यादा थी, किसी की क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा था, कम था, ठीक है, मतलब आप अलग अलग वायर की बात कर रहे थे बट द सेम मटेरियल, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सेम मटेरियल के सेम वायर की बात करेंगे, अलग अलग वायर नहीं, ठीक है, आप सेम मटेरियल के सेम वायर की बात करोगे। देखो कैसे, समझो, a piece of wire, a piece of wire of uniform, of uniform cross section area, of uniform cross sectional area is re, uh, is redrawn, is redrawn by pulling it, by pulling it, ठीक है, इसको खींच के रीड्रॉ कर दिया गया, ठीक है, till its length, till its length is doubled, till its length is doubled, मतलब इसको खींच के एक ही वायर था पहले आपका कुछ एल लेंथ का, उसको आपने खींच के उसकी लेंथ को डबल कर दिया, लेंथ इज डबल, ठीक है। और देखो क्या क्वेश्चन बोला गया, कंपेयर न्यू resistance. अब इसका resistance तो बदल जाएगा क्योंकि resistance की वैल्यू लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड करती है, तो यहाँ पर resistance बदल जाएगा, तो कितना resistance हो जाएगा हमें कंपेयर करना है। So compare new resistance, compare new resistance, compare new resistance with its original value, with its original value. हमें ओरिजिनल वैल्यू से इसका न्यू resistance compare करना है। If its temperature remain constant, तो टेम्परेचर का तो ऐसे भी कोई रोल नहीं होता, लिख लेते हैं फिर भी। If its temperature, its temperature remain constant, ठीक है, रिमेन कांस्टेंट। अब इस क्वेश्चन को समझते हैं। देखो पहले मान लेते हैं इस, ये वायर था हमारा कुछ, ठीक है, ये पहले वायर था, इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कुछ ए था, ठीक है, और यहाँ पर हमने इसकी लेंथ को एल माना था। यहाँ से कुछ resistivity की वैल्यू होगी, कुछ यहाँ से आर की वैल्यू होगी। हमें एक, अब तक जितने भी क्वेश्चन थे वहाँ पर आर की वैल्यू पता थी, लेकिन यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं पता, हमें सिर्फ कंपैरिजन करना है, कितना होगा, कितने टाइम हो जाएगा, टू टाइम हो जाएगा, थ्री टाइम हो जाएगा, बस इतना कंपेयर करना है। तो ये सारी कुछ वैल्यूज होंगी। अब इसी वायर को आपने खींच के लंबा कर दिया और कितना कर दिया, इस लेंथ का डबल कर दिया। तो हम मान लेते हैं इसका ए वन पहले मान लेते हैं एरिया, क्रॉस सेक्शन एरिया, इसको आप एल वन मान लो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस टाइम पे इसकी resistance की वैल्यू आर वन मान सकते हो, हम्म, रो की वैल्यू तो सेम रहेगी, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पर आपने इसके एरिया को, सॉरी एरिया का नहीं पता मुझे, लेंथ का पता है, तो लेंथ को डबल कर लिया। हम अभी मान लेते हैं एल टू उसको, तो L two equal to two times of L one हो जाएगा। मतलब अगर आपने इसकी लेंथ को एल टू माना है तो एल टू आपको पता है ना कि आपने इसको डबल किया है, ठीक है, two time of L one, क्योंकि हमें एल टू का यूज करना पड़ेगा इसलिए हमने एल टू रखा। और यहाँ पर देखो क्रॉस सेक्शन एरिया हमने मान लेते हैं उस टाइम पे ए टू हो गया। अब सुनो बात को, हमने सेम ही वायर लिया हुआ है, वायर तो नहीं बदला है। वायर को अगर आप खींच के लंबा करोगे तो क्या इसके क्रॉस सेक्शन एरिया पे फर्क नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। तो हमने मान लेते हैं इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कुछ ए टू मान लिया, और इस टाइम पे इसके resistance की वैल्यू हमने are to मान ली, और resistivity मतलब रो की वैल्यू तो सेम रहेगी। हम्म, अब यहाँ पे क्या करेंगे, कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे? तो यहाँ पर तो हमें पहले तो ये रिलेशन चाहिए कि आपने लेंथ का तो चलो आपने रिलेशन बता दिया, बट एरिया पर भी तो कुछ फर्क पड़ेगा, कितना फर्क पड़ेगा हमें वो कैलकुलेट करना है। इस क्रॉस सेक्शनल एरिया पे क्या फर्क पड़ेगा। अच्छा एक बात बताओ, आपका जो मटेरियल है, जो अमाउंट ऑफ मटेरियल है वो तो सेम रहेगा, चाहे आप उसको लंबा कर दो, चार गुना कर दो, दस गुना कर दो, आपका जो मटेरियल है मतलब जितना अमाउंट में आपका वायर है, ठीक है, या हम इसकी बात करें सिंपल अगर इसकी मैथमेटिकली बात करें तो इसका जो वॉल्यूम है आपका इसका जो वॉल्यूम है, ठीक है, वॉल्यूम है इस मटेरियल का, इस वायर का, वो तो दोनों में सेम रहेगा। अगर यहाँ पे वी है तो यहाँ पर भी वी होगा, बोलो, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। तो आप वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट करते हो? अगर इसको ध्यान से देखो इस वायर को, तो क्या एक सिलेंडर का फॉर्म ले रहा है? सिलेंडर आपका कैसा होता है? ऐसा होता है, ठीक है, ये सिलेंडर है। तो जहां पर इसकी एच हाइट लेते थे हम, और इसका नीचे का एरिया हम क्या रखते थे, पाई आर स्क्वायर। तो आप इसका वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट कर सकते थे, पाई आर स्क्वायर एच, ऐसे तो करते थे calculate, pi r square h. तो इसको ऐसे अगर लिटा दें, ऐसे अब कर दें, ठीक है, ऐसे, तो अब ये यही लेंथ हो जाएगा मेरे लिए, ठीक है, और ये पाई आर स्क्वायर बोलो, ठीक है, या पाई आर स्क्वायर को आप ए भी बोल सकते हो। तो ए इंटू एल, तो क्या ए इंटू एल से मुझे वॉल्यूम मिल सकता है? ये समझ में आ रहा है ना कैसे किया भाई, लेंथ तो इसकी हाइट हो गई, हाइट का काम कर रहा है, और पाई आर स्क्वायर इसका एरिया, तो ए इंटू एल भी लिख सकते हैं हम वॉल्यूम को, और ये है क्या इसका वॉल्यूम। तो हम ये लिख लेते हैं, इसको हटा दूं पूरा, ये सब फालतू की बातें थी। देखो अब यहां से हम देखेंगे जो हमारा पहले के टाइम, ठीक है, जो हमारा पहला वॉल्यूम होगा v इक्वल टू, वो हो जाएगा A one into L one. इसका अगर हम वॉल्यूम निकालेंगे कैसे निकालेंगे, L one into A one, समझ में आ रहा है ना, ए क्या है, pi r square into h, ठीक है। तो अगर इसी तरीके से हम अगर इसको कैलकुलेट करें तो ये भी हमारा बी आ जाएगा, तो ये हो जाएगा A two into L two, बोलो यही तो होगा, दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे A one into L one equal to A two into L two, बोलो ठीक है। और एल टू के प्लेस पे हम क्या रख सकते हैं, two time of L one, तो ए वन इक्वल टू हो जाएगा, sorry A one multiply L one equal to A two, और एल टू के प्लेस पे हम two times of L one रख सकते हैं। तो यहाँ से देखो एल वन से एल वन तो कैंसिल हो जाएगा, और अगर हम ए टू के वैल्यू कैलकुलेट करें ए टू, तो ए टू इक्वल टू हो जाएगा टू, ए टू इक्वल हो जाएगा, ये टू नीचे जाएगा, तो ए वन अपॉन टू। क्या मुझे ए टू की वैल्यू पता चल गई कंपेरेटिवली पहले वाले के कंपैरिजन में? तो ए कितना हो जाएगा, पहले वाले से हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस इंफॉर्मेशन को हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। इसको थोड़ा मैं रफ कर दूं, इसको समझ में आ गया, उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है मुझे, अब हमें इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। देखो अब हम यहाँ पर देखते हैं कैसे करेंगे। देखो तो पहले हमने आर वन माना था, तो आर वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो, रो तो सेम रहेगा, L one upon A one, बोलो कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको इक्वेशन चाहो तो फर्स्ट मान लो। अब यहां से देखो आर टू कैसे कैलकुलेट करोगे, रो, रो तो सेम रहेगा, सेम मटेरियल है, एल वन के प्लेस पर हम चाहे तो एल टू रख सकते हैं, कोई बात नहीं, बाद में हम उसको एल वन के टर्म्स में लिख लेंगे, और ए वन, ए वन के प्लेस पे हम ए टू रख सकते हैं, बोलो कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पे कुछ चेंज करने जा रहे हैं, R two equal to rho तो सेम रहेगा, एल टू के प्लेस पे क्या मैं, जो हमारा एल टू है आपको पता है एल टू जो था वो कितना था, two times of L one था, यही तो लिखा था। तो जहां पर एल टू है क्या मैं वहां पर two times of L one लिख लूं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम्म, two times of L one लिखने पर। और ए टू के प्लेस पर अभी कैलकुलेट किया ए वन अपॉन टू, तो यहाँ पर हम ए टू के प्लेस पर रखेंगे ए वन अपॉन टू, ऐसे। बोलो ठीक है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ से आर टू के वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करें तो ये टू ऊपर जाएगा और इसको मैं ओवरऑल फोर कॉमन ले सकता हूँ, तो फोर ऐसे आ जाएगा, तो आपका आ जाएगा rho L one upon A one. बोलो ठीक है, कोई प्रॉब्लम। अब यहां से देखो from equation first rho L one upon A one, rho L one upon A one, इसको हमने आर वन कंसीडर किया था, तो क्या हम इसके प्लेस पर आर वन रख दें यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा R two equal to four times of, इसके प्लेस पे मैं क्या रखूंगा आर वन, ठीक है। मतलब अब जो resistance मिलेगा आपको वो पहले वाले का चार गुना मिलेगा। समझ में आई बात? ऐसे भी समझ लो कि लेंथ आप डबल कर रहे हो तो लेंथ डबल होगा तो resistance डबल हो जाएगा, और क्रॉस सेक्शन एरिया आप आधा कर रहे हो तो क्रॉस सेक्शन एरिया आधा करने पर भी तो जो resistance है वो उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो वहां से भी डबल हो जाएगा, तो डबल डबल कितना हो जाएगा फोर टाइम्स। समझ में आ गई बात? तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे न्यूमेरिकल जो कि बेस्ड होंगे सर्किट डायग्राम्स पर। ओके।